दोस्तों, आज के समय में आधार कार्ड में मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड होना बहुत ही ज़रूरी है। तो आज की इस वीडियो में हम ये जानने वाले हैं कि आपके आधार कार्ड में कौन सा मोबाइल नंबर रजिस्टर्ड है या नहीं। तो आइए अपने मोबाइल पे स्क्रीन पे चलते हैं और वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले अपने क्रोम ब्राउज़र में जाना है और सर्च करना है U I D A I. Simply सा ये सर्च करने के बाद आप लोगों के सामने ये इंटरफेस खुल कर आएगा। तो इसमें आप लोगों को ये दिखाई देगा U D U I D A I dot government dot in. तो इसी पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को ये ये इंटरफेस आएगा। तो सिंपली सा स्क्रॉल करना है और नीचे जाना है। आप लोग ये देख सकते हैं गेट आधार, अपडेट आधार और ये आधार सर्विस। इसमें आधार सर्विस में आप लोगों को ये दिखाई देगा वेरीफाई एंड आधार नंबर। तो सिंपली से वेरीफाई एंड आधार नंबर पे क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आप लोगों को ये इंटरफेस को आप लोगों के सामने ये इंटरफेस खुल कर आएगा। तो इंटर बारह डिजिट आधार नंबर, तो इसमें अपने आधार कार्ड का बारह नंबर इंटर करना है। तो आइए अपने आधार नंबर का बारह इंटर डिजिट करते हैं। तो सिंपली सब बारह अंक का आधार नंबर डिजिट हो गया। इस स्क्रॉल करने के बाद आप लोगों को ये कैप्चा दिखाई देगा। तो इस कैप्चे को फिर जैसे कि जैसे वैसे ही कैप्चे को भरना है। तो कैप्चे को फ्लिप कर देते हैं। उसके बाद स्क्रॉल करने पे ये ये ऑप्शन दिखाई देगा प्रोसेस टू वेरीफाई। तो सिंपली सब प्रोसेस टू वेरीफाई पे क्लिक करना है। प्रोसेस टू वेरीफाई पे क्लिक करने के बाद आप लोगों को ये, आप लोगों के सामने ये इंटरफेस खुल कर आएगा। जैसे आधार वेरिफिकेशन कंप्लीटेड हो गया तो आधार नंबर दिखाई देगा। उसके बाद एज बॉन्ड दिखाई देगा। पूरा एज नहीं दिखाएगा, एज बॉन्ड दिखाई देगा, जितने से जित मतलब आपका जितनी उम्र है उसके बीच में दिखाई देगा। जेंडर दिखाई देगा किस जेंडर का है। फिर स्टेट स्टेट दिखाई देगा किस आप स्टेट से है। मोबाइल नंबर का पूरा मोबाइल नंबर नहीं, नंबर का सिर्फ लास्ट तीन अंक दिखाई देगा। तो ऐसे ही आप लोग अपने आधार कार्ड का मोबाइल नंबर अपने देख सकते हैं कौन सा लिंक है, कौन सा रजिस्टर्ड है या नहीं। अगर नहीं रहेगा तो ये नंबर की जगह पर एन ए दिखाई देगा।
तो गाइज़ उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।